Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. आज 18 अक्टूबर हो चुका है और अब Chrysanthemum यानी गुलदाउदी प्लांट्स में कलियां बनने लगी होंगी और अभी तक अगर आपके प्लांट्स पे कलियां नहीं बनी हैं तो वेट कीजिए, अक्टूबर ख़त्म होने तक आपके सभी प्लांट्स में कलियां बन जाएंगी। अभी देखिए ये हमारे कुछ प्लांट्स हैं जो कि लास्ट ईयर के ही हैं, कुछ हमने कटिंग से ग्रो किए थे लेकिन लास्ट ईयर वाले प्लांट्स भी हमने फेंके नहीं थे। तो आज हमें इस बारे में वीडियो शेयर करनी है कि काफ़ी व्यूअर्स परेशान हो जाते हैं इनकी ब्राउन पत्तियां देखकर, लेकिन Chrysanthemum में ये होता ही है। अब इसका फ्लावरिंग सीजन शुरू होगा, लेकिन जो इसमें नीचे नीचे की पत्तियां हैं वो सभी पीली होकर ब्राउन हो जाएंगी, ब्राउन होकर वो झड़ जाएंगी। लेकिन इसी बात को देखकर हमारे काफ़ी व्यूअर्स ऐसा सोचते हैं कि कहीं हमारे प्लांट ख़राब तो नहीं हो रहे हैं, इनकी पत्तियां क्यों ड्राई हो रही हैं। तो ये Chrysanthemum का नेचर है, यानी ये जो गुलदाउदी प्लांट्स हैं इनकी नीचे नीचे की पत्तियाँ सभी सूखने लगेंगी, उनको आप हटा सकते हैं। और देखिए कुछ प्लांट्स में कलियाँ बनने लगी हैं, कुछ वैरायटी जल्दी फ्लावरिंग कर देती हैं, कुछ थोड़ा लेट फ्लावरिंग करती हैं। और कुछ प्लांट्स जो कटिंग से ग्रो किए होंगे कभी-कभी उसमें दिसंबर तक जाकर भी कलियां बनती हैं, तो वेट कीजिए। और इस समय खाद का ध्यान रखना होगा क्योंकि प्लांट पे कलियां बन रही हैं। अब देखिए इस वाले प्लांट्स में इतनी ज़्यादा कलियां हैं। और एक बात, जो प्लांट का जितना भी ये नीचे नीचे की जितनी बेकार पत्तियां हैं उनको आप हटा दें। Chrysanthemum में एक बात बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत है क्योंकि मेरे साथ ऐसा बहुत बार हुआ है, लेकिन अब इतनी प्रैक्टिस हो गई है, लेकिन फिर भी कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि इसकी जो एक दो टहनियाँ हैं वो टूट जाती हैं, क्योंकि अब इनमें एफिड अटैक भी होगा, वो जो ब्लैक ब्लैक एफिड्स आ जाते हैं इस पर। तो उसके लिए क्या करना है, आपको नॉर्मल वाटर से ही इसको शुरू से ही वॉश कीजिए, ऊपर की तरफ जो पत्तियाँ उस पर वाटर स्प्रे करते रहिएगा, नहीं तो उसके लिए आप वैसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स की वीडियो चेक कर सकते हैं, उसमें आपको वीडियो मिल जाएगी। नहीं तो वो पूरे प्लांट को बेकार कर देती हैं और उसकी फ्लावरिंग भी बहुत बेकार होती है, वो काला कर देती हैं क्योंकि उसमें से एक लिक्विड निकलता रहता है, जो छोटे छोटे एफिड्स होते हैं वो पूरा पत्तियों को ब्लैक कर देते हैं और फिर फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाता है, जो प्लांट होता है वो फूड नहीं बना पाता, और जब भोजन नहीं बना पाएगा पौधा तो वो अच्छी फ्लावरिंग भी नहीं कर पाएगा। इसीलिए वाटर स्प्रे इस प्लांट पे करना ज़रूरी होता है, जिससे शुरू से ही इस पे एफिड अपना अटैक ना कर सके और उसको कंट्रोल किया जा सके। और ये नाजुक बहुत होता है, ज़रा सा टच करने से ही इसकी टहनियाँ चटक जाती हैं, टूट जाती हैं। और आपने जो अपने प्लांट को बुशी बनाया है पिंचिंग कर करके, वो बेकार हो जाएगा। इसीलिए इस प्लांट से थोड़ा दूर रहा कीजिए, क्योंकि जैसे आप चलते हैं आपका दुपट्टा टच हो जाए या आपका पैर लग जाए, हाथ लग जाए, या जैसे मम्मी आती हैं गार्डन में प्लांट्स वगैरह में पौधे जो फूल होते हैं वो लेने, तो कभी कभी साड़ी टच हो जाती है, तो ये ऐसे ही चटक जाती हैं, ऐसे ही टूट जाती हैं इसकी टहनियाँ अगर ये प्लांट्स बीच में रखे हुए हैं। तो बहुत ध्यान रखना होता है इस प्लांट के बारे में कि इसकी जो टहनियाँ हैं वो टूटे ना, थोड़ा दूर ही रहें तो ज़्यादा अच्छा है। अभी जो लास्ट ईयर के पॉट्स हैं वो इस तरह से अगर खाली हो गए हैं, जड़ें दिखने लगी हैं, तो इसमें मिट्टी और खाद भर दीजिए, मिक्स करके भर सकते हैं, या फिर मैंने अभी अपने जो पुराने पॉट्स हैं लास्ट ईयर वाले प्लांट्स हैं उन सभी में खाद डाला था, गोबर की खाद यानी काउडंग डाला था, वो आप इस तरह से देखिए तैयार कर लिए हैं और इनमें कलियाँ भी आ गई हैं। इन सबको मैंने तैयार किया है अभी कुछ दिन पहले। और इसमें ये सदाबहार का प्लांट था, इसको आने दिया। वैसे कभी भी जो प्लांट्स हैं उसको शेयर ना करें किसी दूसरे प्लांट के साथ, फिर वो एनर्जी बढ़ जाती है पौधे की। इन सब में देखिए मैंने खाद डाला है, गोबर की खाद। एक काम और कर सकते हैं, सरसों की खली आप ले सकते हैं, वो एक एक चम्मच आप पॉट में डाल दीजिए या लिक्विड फॉर्म में भी यूज़ कर सकते हैं। और हर 20 से 25 दिन में आप खाद ज़रूर दीजिए, क्योंकि अभी फ्लावरिंग सीजन है, अच्छी फ्लावरिंग होगी तो इसका ध्यान रखिएगा। हमारे यहाँ क्या है, बंदरों में दो तीन ग्रुप आ गए हैं, उनमें लड़ाई होती है और जब वो भागते हैं ना छत पर टेरेस गार्डन में, तो वो कहीं ना कहीं गमले को किसी को गिरा देंगे, कभी किसी को, इसमें बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, Chrysanthemum बेकार हो जाता है इससे। अब ये कुछ प्लांट्स हैं जो मैंने कटिंग से ग्रो किए थे, इनकी पिंचिंग भी की थी। आप देखिए पिंचिंग से इसमें डबल ट्रिपल शूट आती है। अब पिंचिंग का टाइम नहीं है, पिंचिंग नहीं कीजिएगा। अब जैसे प्लांट ग्रोथ कर रहे हैं उसको करने दें, बस खाद ज़रूर मिला दें, यही काम आपको अभी करना है। एक तो अच्छी धूप में रखिए और इसको आप 20 से 25 दिन में खाद ज़रूर दीजिए। गोबर की खाद है, वर्मी कंपोस्ट है, सरसों की खली है, या जो आप घर पर खाद बनाते हैं वो कुछ भी ज़रूर दीजिए। अब ये मौसमी का पौधा था, इसी में मैंने कुछ कटिंग्स लगा दी थी, अब ये सब चल गई। जबकि कभी भी प्लांट शेयरिंग करनी नहीं चाहिए, मैं आपसे बहुत बार कहती हूँ, लेकिन कभी ना कभी गलती हो ही जाती है। कितना भी सोचें, सोचा था बाद में पॉट में शिफ्ट कर देंगे, फिर नहीं कर पाया और ये इसी में ग्रोथ कर गई। अब मैं फ्लावरिंग के बाद इसे निकाल दूंगी इसमें से, जिससे हमारा मौसमी का पौधा अच्छी ग्रोथ कर पाए। अब ये इधर साइड जो है ये एक्स्ट्रा प्लांट्स हैं जिसको मैंने बिल्कुल भी देखभाल नहीं की है, जैसे चलते रहे, पानी मिलता रहा वैसे ही चलते रहे, ना खाद है इसमें ना कुछ। अब देखो इसको भी ठीक करूंगी अगर थोड़ा टाइम मिलता है। ये एक्स्ट्रा प्लांट्स हैं तो एक्स्ट्रा प्लांट्स भी आपको फ्लावरिंग देते हैं, चाहे वो अच्छे चल रहे हों चाहे नहीं, लेकिन सीजन आने पर इनमें भी फ्लावरिंग होती है, इसीलिए मैं इनको फेंकती नहीं हूँ। तो हर तरह के प्लांट दिखाए, कटिंग वाले भी दिखाए और लास्ट ईयर वाले भी दिखाए और ये पुराने वाले भी दिखाए। तो अब इनकी फ्लावरिंग का टाइम है, इसके खाद पानी और धूप का ध्यान रखिएगा। फिर भी कोई क्वेरी हो तो पूछेगा। Thank you.